नमस्कार, MediCalMike में आपका स्वागत है। फायदे ही नहीं नुकसान भी पहुंचा सकता है अंजीर, जानिए इसे क्यों ना खाएं ज्यादा। ड्राई फ्रूट्स खाना सेहत के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है। अक्सर डाइटिशियन और Health एक्सपर्ट बेहतर स्वास्थ्य के लिए मेवे के सेवन की सलाह देते हैं। इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है। इनका टेस्ट हमें काफ़ी ज़्यादा आकर्षित करता है, लेकिन हमें इसे कभी भी सीमित मात्रा से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, वरना सेहत को तगड़ा नुकसान हो सकता है। ऐसा ही एक फल है अंजीर, जिसे पका हुआ और सूखा कर दोनों तरीके से खाया जा सकता है, लेकिन लंबे वक्त तक प्रिजर्व करने के लिए इसे ड्राई फ्रूट की शक्ल दे ही जाती है। भारत के मशहूर न्यूट्रिशियन ने बताया है कि सूखे हुए अंजीर हमें क्यों नहीं ज़्यादा खाने चाहिए। Calcium की कमी, जो लोग काफ़ी ज़्यादा अंजीर खाते हैं उनके शरीर में Calcium की कमी हो सकती है, क्योंकि इस ड्राई फ्रूट में मौजूद ऑक्सलेट हमारे शरीर के सारे Calcium को अब्जॉर्ब कर लेते हैं। Calcium की कमी से हमारी हड्डियां और शरीर कमजोर हो सक, हो जाता है। पेट फूलना, कुछ लोग अच्छे स्वाद की वजह से सूखे अंजीर को ज़्यादा खाने लगते हैं, लेकिन इससे पेट भारी हो जाता है और फिर पेट दर्द और पेट फूलने की शिकायत हो जाती है। इससे बचने के लिए आप अंजीर खाने के बाद एक ग्लास ठंडा पानी जरूर पी लें। Kidney और GallBladder की परेशानी, जिन लोगों को Kidney और GallBladder से जुड़ी बीमारियां हैं उन्हें अंजीर बेहद कम मात्रा में खाना चाहिए, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला ऑक्सलेट इन अंगों को नुकसान पहुंचा सकता है। ये उन स्प्लीन को खत्म कर सकता है जिसके जरिए व्हाइट ब्लड सेल्स बनते हैं। Bleeding की समस्या, अंजीर की तासीर गर्म होती है, इसलिए गर्मी के मौसम में इसे ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, वरना आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है। सर्दियों में भी इसका सेवन तय मात्रा में ही होना चाहिए, वरना Bleeding की परेशानी पेश आ सकती है। लीवर और आंतों का नुकसान, अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा अंजीर खाएंगे तो आपके लीवर में परेशानियां पेश आ सकती है। इसके साथ ही आंतों में रुकावट का खतरा भी बना रहता है। इसकी वजह से ये है कि इस फल के बीजों को डाइजेस्ट करना आसान नहीं होता है। ऐसे ही अन्य खबरों के लिए देखते रहिए MediCalMike. साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।